हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अंग्रेजी है EASY पर। आज हम लोग 10 Daily Use proverbs यानी कहावतों को सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला है, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा। इसे इंग्लिश में बोलते हैं a pimple has grown upon an ulcer. इसका मतलब होता है कि एक ऐसी परिस्थिति जो पहले से ही काफ़ी ख़राब है और उस परिस्थिति में कुछ और ख़राब चीज़ें हो जाना किसी व्यक्ति के साथ, तो उस सिचुएशन को बोलें कि एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा। ठीक है। दूसरा है जान बची तो लाखों पाए, life is better than bags of gold. मतलब लाइफ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ना कि मनी। एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे आपको बहुत सारा मनी मिल रहा हो लेकिन आपकी लाइफ बहुत रिस्क में है, तो उस परिस्थिति में आपको अपने लाइफ पे फोकस करने की ज़रूरत है और लाइफ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लाइफ रहेगी तो पैसे आ जाएंगे, गोल्ड आ जाएंगे। तो इसी को इंग्लिश में बोलते हैं life is better than bags of golds. और एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, a pimple has grown upon an ulcer. Pimple और अल्सर, ठीक है, पिंपल मतलब फुंसी और अल्सर मतलब फोड़ा। ऊँट किस करवट बैठता है, see which way the wind blows. ये जब कोई व्यक्ति ये चीज़ देखता है या ये प्लान अपना करता है कि कैसे कोई चीज़ घटित होगी और उसके आधार पर वो अपने प्लान को करता है, तो उस परिस्थिति को कहते हैं कि ऊँट किस करवट बैठता है, see which way the wind blows. अपनी डफली अपना राग, मेनी मेन मेनी माइंड्स। मतलब जहाँ पे भी बहुत सारे लोग होंगे तो बहुत सारे ओपिनियंस भी होंगे, विचार भी होंगे, इसीलिए कहा जाता है मेनी मेन मेनी माइंड्स। सब लोगों का अपना अपना यूनिक विचार होता है, तो यूनिक विचार होने की वजह से जब ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा विचार ओपिनियंस भी होंगे। तो अपनी डफली अपना राग, many men many minds. Next है चित भी मेरी पट भी मेरी, heads I win tails you lose. मतलब ये वैसी परिस्थिति है कि कुछ भी हो जाए जीतना तो मुझे ही है। ठीक है, ये एक ह्यूमरस टाइप का स्टेटमेंट होता है कि कुछ भी परिस्थिति हो जीतूंगा तो मैं ही। Heads I win tails you lose, चित भी मेरी पट भी मेरी। ठीक है, मतलब हेड आता है तो भी मैं जीतूंगा और टेल आता है तो तुम हारोगे। घर में दिया जलाकर मस्जिद में दीप जलाया जाता है। चैरिटी बिगिंस एट होम। ठीक है, मतलब जो भी चैरिटी दान पुण्य का काम करना है तो उससे पहले किसी भी व्यक्ति की पहली जिम्मेदारी होती है कि वो अपने घर की ज़रूरतों को पहले पूरा करे और उसके बाद वो चैरिटी करे या जो भी दान पुण्य का काम करना है वो करे। ठीक है, अति दर्पे हता Lanka, pride must have a fall. मतलब जिसने भी बहुत ज़्यादा प्राइड किया, प्राउड किया, घमंड किया, तो उसका एक न एक दिन पराजय होना ही है या एक न एक दिन वो डूबेगा ही। ठीक है, जैसे लंका का दहन हुआ था, रावण का दहन हुआ बहुत ज़्यादा घमंड होने की वजह से।
उसके बाद है एक ही थैली के चट्टे बट्टे, chips of the same block. मतलब जब पेरेंट्स के जो बच्चे होते हैं उनके कैरेक्टर पेरेंट्स से मिलते हैं तो हम लोग कह देते हैं कि एक ही थैली के चट्टे बट्टे, chips of the same block. या वैसे लोग जो कि जिनके कैरेक्टर सेम हो या सिमिलर हो तो वो सारे कहलाते हैं एक ही थैली के चट्टे बट्टे, chips of the same block. English में इसे ऐसे बोलते हैं। ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। If the sky fell we would catch larks. ये उस सिचुएशन के लिए कहते हैं जब कोई ऐसी चीज़ करने के लिए कहता है जो पॉसिबल नहीं है होना, मतलब वो चीज़ घटित होगी तभी हम अपना कोई और प्लान एग्जीक्यूट करेंगे। तो ये वही बात हो गई कि जो पॉसिबल ही नहीं है उसके आधार पर अपने डिसीजन लेना। सत्तर चूहे खाकर बिल्ली चली हज को। The fox turns monk, मतलब जो लोमड़ी है वो साधु हो गया। मॉन्क मतलब साधु, मतलब पहले बहुत गलती की आपने और अब एकाएक आप साधु हो गए, ठीक है। तो इसे कहा जाता है द फॉक्स टर्न्स मॉन्क. सत्तर चूहे खाकर बिल्ली चली हज को। The fox turns monk. अग्र सोची सदा सुखी। Prevention is better than cure. Prevention का मतलब बचाव होता है, क्योर का मतलब किसी रोग का इलाज करना। मतलब किसी भी चीज़ का आप प्रिवेंशन पे अगर फोकस करते हैं तो आप सदा सुखी रहेंगे, ठीक है। Prevention is better than cure, doctor भी रिकमेंड करते हैं। मतलब कोई भी बीमारी आने से पहले ही उसके बचाव पे अगर आप फोकस करते हैं तो आपको वो बीमारी ही नहीं होगी। तो यही था दोस्तों, I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और ऐसे ही कई वीडियोज अवेलेबल है Proverbs कहावतों से रिलेटेड, आप उन्हें भी मेरे चैनल के प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन भी ज़रूर ऑन कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।